हेलो गाइस, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल प्रिपरेशन अड्डा के अंदर। तो I hope आप बहुत अच्छे हैं, आप लोग तैयारी करते रहिएगा नीट की और आप लोग मेहनत से एग्जाम दीजिएगा और आप सक्सेस हो जाओगे अगर मेहनत करते हो दिल से। तो चलिए देखते हैं NCERT at your fingertips solve कर रहे हैं, उसमें भी हम Exemplar Problem को सॉल्व कर रहे हैं, chapter number 4 motion in a plane. तो इसके अंदर पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि आपके पास दो वेक्टर हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर दो वेक्टर दे रखे हैं, A vector and B vector, और आपको इन दोनों ही वेक्टर के बीच में एंगल पूछ रहा है। तो जब भी आपके सामने कुछ ऐसा हुआ करेगा कि वेक्टर जो है वो यूनिट वेक्टर की फॉर्म में है, तो इसके बीच एंगल निकालने के लिए आपको डॉट प्रोडक्ट कर देना है। और आपको पता है ए डॉट बी की वैल्यू होती है ए बी कोस थीटा, जहां पर ए और बी वेक्टर ए और वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड है, ठीक है। और कोस थीटा क्या है, थीटा ए और बी के बीच का एंगल है। तो चलिए ए डॉट बी को सॉल्व कर लेते हैं। तो ए डॉट बी को यहां सॉल्व करते हैं। अब देखिएगा वेक्टर ए की वैल्यू कितनी है, आई प्लस जे, इसका डॉट लगाएंगे B vector I minus J के साथ। अब डॉट प्रोडक्ट में आपको पता है आई का आई के साथ 1 होता है, तो आई की आई के साथ जब मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो हो जाएगा इसका 1, और जे की जे के साथ करोगे तो हो जाएगा फिर से 1, लेकिन माइनस का 1 होगा। क्यों माइनस का 1 होगा? क्योंकि यहाँ पर जे का जो कोफिशिएंट है वो है -1, जबकि यहाँ पर जे का जो कोफिशिएंट है वो है 1। तो इसलिए 1 की 1 के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो 1 आएगा, लेकिन 1 की -1 के साथ करोगे तो माइनस का 1 आएगा, ठीक है। सॉल्व करेंगे तो 0 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर a dot b 0 निकल कर आया है, इसका मतलब क्या हुआ, a dot b की वैल्यू क्या होती है, a b cos theta. It means a b cos theta की वैल्यू आ गई 0। अभी कब होगा, जब कोस थीटा 0 के बराबर हो, और कोस थीटा 0 के बराबर कब होगा, theta is equal to 90 degree पर, ठीक है। इसके अंदर सिर्फ इतना ही था। एक चीज और जानने योग्य है, वो ये है कि जब भी आपके पास unit vector I dot I की अगर वैल्यू निकालोगे तो 1 हो जाएगा, और ऐसे ही जे डॉट जे की वैल्यू निकालोगे तो भी 1, एंड के डॉट के की वैल्यू निकालोगे तो भी 1 आएगा। अगर आप ऐसा करते हो कि I dot J की वैल्यू निकालोगे ये भी 0 आ जाएगा, और जे डॉट के की वैल्यू निकालोगे तो ये भी 0 आ जाएगा, और के डॉट I की वैल्यू लोगे तो ये भी 0 आ जाएगा। मतलब अगर सेम सेम यूनिट वेक्टर है, उनका डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो तो वैल्यू 1 आएगी। और यूनिट वेक्टर आपको पता ही है, यूनिट वेक्टर उनको बोलते हैं जिनका मैग्नीट्यूड 1 होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 90 डिग्री, मतलब ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। धन्यवाद।